Hello everyone, welcome to Defence Forces Academy. तो आज हम आपके लिए वीडियो ये इसलिए लेके आए हैं ताकि आपको एक अपॉर्चुनिटी के बारे में बता सकें कि नेशनल डिफेंस एकेडमी का जो एग्ज़ाम आ रहा है सितंबर 2021 में, वो किस तरीके से कुछ सेट ऑफ स्टूडेंट्स के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकता है, जो स्टूडेंट्स एक डिफरेंट करियर अप्रोच के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं और जिनको लाइफ में थोड़ी श्योरिटी चाहिए कि मुझे ट्वेल्थ के बाद क्या करना है ख़ास तौर पे। और क्योंकि उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि नेशनल डिफेंस एकेडमी का जो एग्ज़ाम सितंबर में होता है वो ख़ास तौर से उन बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है और गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जो ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं। अब इसके लिए अब आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि सितंबर का एग्ज़ाम जो है वो अपेयरिंग ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए सबसे पहले तो सबसे पहला जेन्युइन अटेम्प्ट है। आप इसको स्कूल के साथ भी दे सकते हैं और अगर आप इसको अच्छे से क्लियर करेंगे तो आपको ट्वेल्थ के बाद भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पेरेंट्स के लिए भी श्योरिटी है कि बच्चे ट्वेल्थ के बाद सीधा एनडीए जा सकते हैं। तो और सबसे बड़ी चीज़ इसमें यह भी है कि अगर आप सितंबर की तैयारी अच्छे से करते हैं तो सितंबर का ही पेपर आप सिर्फ नहीं देंगे, उसके साथ साथ जो अगले साल अप्रैल 2022 में आएगा उसके लिए भी आपको अलग से प्रिपरेशन करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। नहीं तो एक्चुअली में होता ये है कि ट्वेल्थ के बाद जनरली बच्चे एक साल अपना वेस्ट कर देते हैं एनडीए की तैयारी में, क्योंकि उनको एक साल के बाद फिर वो अगले साल सितंबर का पेपर टारगेट करेंगे। फॉर एग्जांपल अगर आप इस साल ये अप्रैल सितंबर वाला एग्ज़ाम जो बच्चे ट्वेल्थ में हैं वो छोड़ देते हैं तो आप अगले साल का जो अप्रैल का एग्ज़ाम है वो आप सीरियसली नहीं दे पाएंगे क्योंकि आपको बोर्ड एग्ज़ाम अपने देने हैं। तो आप जो अगला अगला एग्ज़ाम एनडीए का टारगेट करेंगे वो आप टारगेट करेंगे सितंबर 2022 का। इसका मतलब ये होगा कि आप बीच के दो एग्ज़ाम वेस्ट, अपने दो अटेम्प्ट वेस्ट करेंगे और उसके साथ साथ आप पूरा एक साल अलग से देना पड़ेगा। जनरली बच्चे ये रिस्क नहीं लेते या पेरेंट्स उनको बोलते हैं कि आपको साइड बाय साइड कुछ और करना चाहिए, तो कहीं ना कहीं आप फिर एक यूजुअल करियर अप्रोच जो जनरली हमारी सोसाइटी में ट्रेंड में है आईआईटी और नीट का, आप उसकी तरफ चले जाते हैं। बट अगर आप एनडीए को कंपेयर करेंगे आईआईटी और नीट से तो ये एक बेटर और मैं कहूँगा सबसे बेहतर करियर अपॉर्चुनिटी है, खास करके यंग बॉयज़ के लिए जो ट्वेल्थ के बाद फ्रेश पास आउट हो रहे हैं और वो लाइफ में कुछ अच्छा करना चाहते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि एनडीए को आपको पहली बात तो ये समझनी है कि एनडीए आपका पढ़ाई नहीं है, एनडीए आपका एम्प्लॉयमेंट है। जिस तरीके से आप आईआईटी और नीट का पेपर देते हैं तो आपको वो एक पढ़ाई है, उसमें आप एजुकेशन लेते हैं और फिर उसके बाद आपका करियर अप्रोच आपके परफॉर्मेंस के हिसाब से जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आपको प्राइवेट या पब्लिक सेक्टर में मिलती हैं। बट अगर आप एनडीए क्लियर करते हैं तो एनडीए आपका एजुकेशन के साथ साथ एक बेस्ट करियर अपॉर्चुनिटी है। आप यूनिफॉर्म सर्विसेज में जाएंगे army, navy and airforce के लिए और आप एज अ कम एज अ ऑफिसर कमीशन होते हैं आप आर्मी और नेवी या एयरफोर्स में। तो एनडीए का जो प्रोग्राम है वो, वो भी four four and half years का होता है। आप आईआईटी या नीट के थ्रू जाते हैं, एजुकेशन लेते हैं, एमबीबीएस करते हैं या बीटेक करते हैं या बायोटेक, जो भी आप करियर अप्रोच लेते हैं उसमें भी आप तीन से चार साल की पढ़ाई करते हैं, बट वो पढ़ाई है, उसमें आपका जॉब सिक्योरिटी नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पे आपने आईआईटी का पेपर दिया, आईआईटी क्वालिफाई किया, आईआईटी क्वालिफाई करने के बाद आप चार साल पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद आप जॉब ढूंढेंगे, आपका कैंपस होगा या फिर आप किसी और फर्दर हायर स्टडीज़ के लिए जाएंगे, आप आईआईएम ज्वाइन करेंगे, वो एक अलग डिफरेंट अप्रोच होता है। लेकिन अगर मैं एनडीए की बात करूं तो एनडीए पूरी तरीके से एक सिक्योर्ड पाथ है। इसमें अगर आप एनडीए क्लियर करते हैं तो ना सिर्फ आपको पढ़ाया जाएगा बल्कि आपको एक बेटर और बेस्ट लाइफ अपॉर्चुनिटी भी मिल रही है, जिसमें आपको यूनिफॉर्म सर्विसेज में काम करने का मौका मिलेगा, कंट्री को सर्व करने का मौका मिलेगा और उसके साथ साथ गवर्नमेंट आपको एक रॉयल लाइफस्टाइल भी देगी जो एक ऑफिसर के साथ जुड़ी होती है। तो पहली चीज़ तो ये है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि सितंबर वाला एग्ज़ाम आपके लिए अच्छा है, क्योंकि अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो सितंबर इस साल जो पेपर आपका है यूपीएससी ले रही है NDA 2021 सितंबर वाला, ये पेपर आपका सितंबर पाँच तारीख को है, मतलब फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में ये एग्ज़ाम हो जाएगा। तो अगर मैं आपके बोर्ड एग्ज़ाम को भी कंसिडर करूं कि कई बार आप ये सोचते हैं कि नहीं मुझे बोर्ड एग्ज़ाम पहले देना चाहिए, बाद में मैं ये चीज़ों पे फोकस करूंगा, तो अगर आप इसको लॉजिकली और प्रैक्टिकली देखेंगे तो आप दोनों काम एक साथ कर सकते हैं। अभी आपके पास एनडीए की तैयारी करने के लिए अभी अप्रैल शुरू हुआ है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, आपके पास पूरे पूरे पाँच महीने हैं। आप साइमल्टेनियसली एग्जाम की तैयारी अपने स्कूल के साथ कर सकते हैं। इस तैयारी के साथ आप एनडीए में अपीयर होंगे। एनडीए के अपीयरेंस के बाद पाँच सितंबर को जब भी पेपर हो जाएगा तो उसके बाद आपके पास पूरे पूरे छः महीने और होंगे अपने बोर्ड एग्जाम पे फोकस करने के लिए। सबसे बड़ी बात यह है कि एनडीए का एग्जाम जो होता है वो अक्रॉस the field होता है। आप आर्ट साइड से हैं, कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं, ह्यूमैनिटीज से आते हैं, साइंस से आते हैं, मैथ्स है, बायो है, कोई भी सब्जेक्ट स्ट्रीम से आप ट्वेल्थ में हो, आप ये पेपर दे सकते हैं। बस फ़र्क ये होता है कि जो फिजिक्स और मैथ्स वाले स्टूडेंट्स हैं उनको एनडीए के एग्जाम में दो एक्स्ट्रा चॉइस ये मिलती हैं कि जब आप फॉर्म भरेंगे तो आप उसमें ये डिसाइड कर सकते हैं कि मैं नेवी फर्स्ट चॉइस होगा, एयरफोर्स फर्स्ट चॉइस होगा या आर्मी फर्स्ट चॉइस होगा। लेकिन जो नॉन मैथ्स और फिजिक्स बैकग्राउंड के बच्चे हैं वो बाय डिफॉल्ट आर्मी के लिए जाते हैं। दूसरी चीज़ ये है, एनडीए में अटेम्प्ट काउंट नहीं होते, आपका एज ब्रैकेट होता है। तो कई बार बच्चे ट्वेल्थ के बाद एनडीए जब देने के लिए सोचते हैं तो उन बच्चों का एज निकल जाता है, क्योंकि वो कहने के लिए तो साढ़े अठारह से उन्नीस साल होता है, बट ऐसा होता नहीं है। अगर मैं एनडीए के टाइम फ्रेम का बात करूं तो जैसे अभी जो अप्रैल एनडीए आ रहा है, अप्रैल एनडीए का जो पेपर है वो 2002 से 2005 के बीच के बच्चों के लिए है।
अब जो अगला एनडीए आएगा वो 2003 से 2006 होगा। एक्चुअली में होता यह है कि हर एग्जाम में जो आपका ये एज ब्रैकेट है वो छः महीने आगे बढ़ जाता है। तो अगर जो बच्चे अभी ट्वेल्थ में हैं, अगर वो सितंबर के एग्जाम को थोड़ा सीरियसली लेंगे तो उनके लिए फ़ायदा ये है कि वो सितंबर का एग्जाम देने के बाद अपने बोर्ड एग्जाम पे फोकस कर सकते हैं। आप लोगों का अच्छे से अगर आप पेपर देंगे और क्लियर करते हैं तो आपका एसएसबी आएगा दिसंबर जनवरी में। एसएसबी पाँच दिन का होता है, वो पूरी तरीके से पर्सनैलिटी टेस्ट है। उस पर्सनैलिटी टेस्ट में आपको सिर्फ और सिर्फ अपने वर्बल, नॉन वर्बल, इंटरव्यू, इन सब की तैयारी करनी होती है। तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा एफर्ट जो है वो थोड़ा सा करना पड़ेगा, उससे आपकी स्टडीज़ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, एसएसबी देने के बाद आपका जो ज्वाइनिंग आएगा, जो सितंबर वाले बच्चे सिलेक्ट होंगे एनडीए में, वो ज्वाइनिंग आपका जुलाई में आएगा। तो जुलाई में ज्वाइनिंग का मतलब ये है कि आपके बोर्ड के एग्जाम भी हो गए होंगे, आपका रिजल्ट भी आ गया होगा, तो आप डायरेक्टली अपने स्कूल से एनडीए जा सकते हैं। तो आपके ऊपर और आपके पेरेंट्स के ऊपर एक प्रेशर नहीं होगा कि भाई ट्वेल्थ हो गया है अब बच्चा क्या करेगा। सबसे पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये है कि ये यूपीएससी पेपर कराता है तो सबसे पहली बात ये होती है कि पेपर में श्योरिटी होती है कि होगा, और जो ज्वाइनिंग आती है और जो करिकुलम है वो फिक्स होता है। जो बच्चे अप्रैल वाला एग्जाम एनडीए का साल में दो बार पेपर होता है, जो बच्चे अप्रैल वाला एग्जाम क्लियर करते हैं उनका जनवरी में ज्वाइनिंग आता है, जो बच्चे सितंबर वाला एग्जाम क्लियर करते हैं उनका नेक्स्ट ईयर जुलाई का ज्वाइनिंग आता है। तो पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप ये सितंबर वाला पेपर अच्छे से देंगे, अच्छे से इसकी तैयारी करेंगे, तो दूसरा बेनिफिट आपको इसमें ये होगा कि आप इसी तैयारी में अपने बोर्ड एग्जाम्स के इमीडिएटली बाद जो अप्रैल वाला एग्जाम होगा, अगर आपकी एज आपके साथ है तो आप वो भी दे सकते हैं। उसके लिए आपको अलग से प्रिपरेशन करने का जरूरत नहीं है। तो बेसिक बात यह है कि अगर आप इस सितंबर वाले एग्जाम को, खास करके वो बच्चे, मैं फिर से बोलूंगा, वो बच्चे जो ट्वेल्थ में अभी गए हैं, इलेवेंथ से ट्वेल्थ में गए हैं, वो अगर इसको सीरियसली लेते हैं, इसको परस्यू करते हैं, तो आपके लिए एक बेटर करियर अपॉर्चुनिटी है। ये एक मौका है जो आपको गवर्नमेंट की तरफ से आ, मिलता है, जिसमें आप आर्म फोर्सेस में जा सकते हैं। दूसरी चीज़, एनडीए को लेके बहुत सारे मिसकंसेप्शंस भी होते हैं कि फिजिकल होगा, कि पैटर्न क्या होगा, सिर्फ मैथ्स वाले दे सकते हैं। तो प्लीज़ ये मिसकंसेप्शंस दूर कीजिए। एनडीए का एग्जाम हर वो बॉय, हर वो मेल स्टूडेंट दे सकता है जो ट्वेल्थ अपियरिंग है या ट्वेल्थ कर चुका है। उसके लिए सिर्फ एक क्राइटेरिया होता है कि आपको उस एज ब्रैकेट में आना है। स्ट्रीम मायने नहीं रखती, परसेंटेज मायने नहीं रखता, आप किसी भी स्ट्रीम से हो, किसी भी मीडियम से हो, किसी भी परसेंटेज के बच्चे हो, आप एनडीए का एग्जाम दे सकते हैं। पेपर कॉमन आता है और पेपर के बाद आपका फिजिकल टेस्ट नहीं होता, आपका एसएसबी यानी कि एक सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड एक पांच दिन का करिकुलम बनाता है आपका पर्सनैलिटी टेस्ट का, वो आपको देना होता है और उसके बाद आपका मेडिकल होता है, रिटन और एसएसबी के मार्क्स आपके ऐड करके फाइनल मेरिट बनाई जाती है। तो वो स्टूडेंट्स जो कुछ अलग करना चाहते हैं, जो अपना एक बेटर करियर बाकी लोगों से हट के कुछ करना चाहते हैं और कंट्री को सर्व करना चाहते हैं, उनके लिए ये सितंबर 2021 का जो एग्ज़ाम आ रहा है वो बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है और उसके लिए आप अभी से फोकस कर सकते हैं। इसके अभी मई जून में फॉर्म आएंगे, आप यूपीएससी की वेबसाइट पे जाके फॉर्म भरेंगे और उसके साथ साथ आप अपनी प्रिपरेशन शुरू करेंगे। अब प्रिपरेशन की अगर मैं जहाँ तक बात करूँ तो हम Defence Forces Academy में NDA 2021 का जो सितंबर एग्ज़ाम आ रहा है उसके लिए हम हमने पाँच महीने का एक प्रॉपर करिकुलम बनाया है ऑनलाइन ऑफलाइन बैचेस के लिए। ऑफलाइन बैचेस में हमारा मैक्सिमम स्ट्रेंथ 12 स्टूडेंट्स का हमने रखा है, ये आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा। और दूसरा ये रखा है कि हमारा ऑनलाइन जो क्लास चलेगा उसमें भी हमारा मैक्सिमम स्ट्रेंथ 15 टू 20 स्टूडेंट्स का होगा। ये दोनों चीज़ें हमारे अलावा शायद ही कोई हमारे इंडिया में करा रहा होगा कि फिक्स स्ट्रेंथ के साथ, और वो भी इतनी कम स्ट्रेंथ के साथ, क्योंकि हमारा अप्रोच रिजल्ट ओरिएंटेड होता है। हमें भीड़ नहीं चाहिए, हमें वो बच्चे चाहिए जो जिन पे हम पर्सनली फोकस कर सकें और बच्चों के साथ मिलके हम इसको अचीव कर सकें। तो ये वीडियो हमने सिर्फ इसलिए बनाया है ताकि आपको ये बता सकें कि जो सितंबर वाला एग्जाम आ रहा है, अगर आप उसके लिए अभी से सीरियसली सोचना शुरू करेंगे तो आप उसको अच्छे से ले सकते हैं। हमने इसके लिए इवनिंग क्लासेस भी रखी हैं ताकि आपके स्कूल पे इसका वो ना पड़े, इफेक्ट ना पड़े। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप अपने स्कूल मैनेजमेंट के साथ बात करते हैं, पेरेंट्स के साथ बात करते हैं, इवन पेरेंट्स भी इसको अप्रोच के तौर पे लेते हैं, एक बेटर अप्रोच के तौर पे, तो ये पाँच महीने अगर आप इसको थोड़ा सा मैनेज करते हैं तो आपको ट्वेल्थ के लिए पूरा पूरा छः महीना मिलेगा जिसमें आप अपने बोर्ड्स पे फोकस कर सकते हैं। लेकिन ये एनडीए, और सबसे बड़ी बात यह है कि आपका जो एनडीए का एग्जाम होता है वो पूरी तरीके से स्कूल लेवल का होता है। इसमें पूछे जाने वाले सब्जेक्ट्स आपके इलेवन ट्वेल्थ के ही बेसिस पे होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आपको कुछ ऐसा पढ़ना पड़ेगा जो आपके आगे चल के काम नहीं आएगा बोर्ड एग्जाम्स में। अगर मैं मैथ्स की बात करूं तो मैथ्स के स्टूडेंट्स के लिए तो कोई दिक्कत ही नहीं है। इलेवन ट्वेल्थ का सिलेबस ही आपका एनडीए में आता है, बस आपको उसको अलग तरीके से पढ़ना है। तो अगर आप एनडीए की मैथ्स की प्रिपरेशन करेंगे तो आपको उसको ट्वेल्थ में भी फायदा होगा। तो ये एक बेटर करियर अप्रोच है, इसके बारे में ज़रूर सोचिए। और हमने नए बैचेस लॉन्च किए हैं ऑनलाइन ऑफलाइन, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमारे पास आइए, इन बैचेस को ज्वाइन कीजिए, या इसके अलावा आप जैसे भी तैयारी करना चाहते हैं आप उसको कीजिए। पॉइंट ये है कि इस, इस मौके को मत छोड़िए, क्योंकि अगर आप ये सितंबर वाला एग्जाम छोड़ रहे हैं, खास करके ट्वेल्थ अपीयरिंग स्टूडेंट्स, तो पहली चीज तो आपको याद रखनी है कि आप एक साल लेट हो जाएंगे, क्योंकि आप फिर अगला सितंबर देंगे, क्योंकि अप्रैल वाला तो आप दे नहीं पाएंगे, बोर्ड एग्जाम्स के बीच में पड़ेगा वो। और दूसरी चीज ये है कि एज भी एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है। कई बार बच्चे ट्वेल्थ के बाद जब एनडीए की तैयारी करने की सोचते हैं तो उनके पास एक या दो अटेम्प्ट मैक्सिमम बचे होते हैं, तो कई बार बच्चे उसको छोड़ देते हैं कि सर हमसे नहीं होगा। तो लेकिन अगर आप अभी ट्वेल्थ में रहते रहते इस, इस अप्रोच को लेके आगे बढ़ेंगे तो आपको इसका जरूर फायदा मिलेगा।
तो होपफुली इस वीडियो से आपको थोड़ा हेल्प मिलेगा। बाकी एनडीए से रिलेटेड कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो आप यूपीएससी की वेबसाइट पे जा सकते हैं, पुराने नोटिफिकेशंस डाउनलोड कर सकते हैं या नेशनल Defence Academy की वेबसाइट पे भी जा सकते हैं। और बाकी सारी चीज़ों के लिए आप Defence Forces Academy को कांटेक्ट कर सकते हैं और जो भी आपको फर्दर इन्फॉर्मेशन चाहिए आप उसके लिए हमारे हमारे को फेसबुक पे या हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और बाकी आपको अगर इस इस वीडियो के अलावा और भी बहुत सारी जानकारी हम धीरे-धीरे अपलोड करते रहेंगे, तो please subscribe our channel and do let others also know कि ये एक ऐसा अपॉर्चुनिटी है जो आप कर सकते हैं। ठीक है, thank you guys and hope you are doing well and all the best. जय हिंद।